Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. Triple C के स्पेशल Lecture में ऑलरेडी हमने 24 Lecture कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने Communication के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें हमने Communication चैनल, Communication मीडिया और नेटवर्क डिवाइसेस को डिस्कस किया था। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखें, उसके बाद ही ये Lecture ज्वाइन करें। आज हमारा Lecture नंबर 25 है, जिसमें हम internet के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर लें, जिससे आप डेली के डेली Lecture का pdf अवेल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का Lecture. तो फ्रेंड्स, ये हमारा Lecture नंबर 25 है। इसमें हम Computer Communication and internet को डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने प्रीवियस Lecture में जो भी Computer Communication के टॉपिक्स थे, जैसे Communication चैनल, Communication मीडिया या डिवाइसेस, नेटवर्क डिवाइसेस, ये सारा हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो सबसे पहले वो जाके देखें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उसे ज़रूर देखें, उसके बाद ही ये Lecture ज्वाइन करें। आज के Lecture में जो हम पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, internet के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है internet. Internet को समझते हैं बेसिकली। तो internet stand for international network. तो जो internet शब्द बना है, internet वर्ड बना है, इंटरनेशनल से लिया गया है इंटर और नेटवर्क से लिया गया है नेट, नेट। तो ये दो वर्ड से मिलके बना हुआ है इंटरनेशनल नेटवर्क से। सबसे पहले ये स्टार्ट हुआ था 1950 में बाई, बाई विंटसर्फ के द्वारा, जिसको हम फादर ऑफ internet बोलते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपकी एग्जाम में कि फादर ऑफ internet कौन से हैं, विंटसर्फ इसके, इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर पूछा जाएगा कि ईमेल के फादर कौन है, तो रे टॉमलिंसन उसका आंसर होगा। तो ये सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं कि internet के फादर कौन है, ईमेल के फादर किसे कहा जाता है। तो 1950s में सबसे पहले विंटसर्फ ने इसको डिस्कवर किया था। The term internet is derived from two word interconnection and network. दो वर्ड से डिराइव्ड हुआ है इंटरकनेक्शन एंड नेटवर्क से। इसको हम नेट भी बोलते हैं।
और internet होता क्या है बेसिकली समझते हैं तो internet क्या है? नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स, यानी कि नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क को internet बोलते हैं। और ये कंसिस्ट होता है millions of private and public networks of local to globe scope. ये बहुत सारे प्राइवेट एंड पब्लिक नेटवर्क से बना होता है। Basically network is a group of two or more computer system linked together. तो नेटवर्क क्या है बेसिकली? दो या दो से ज़्यादा ग्रुप आपस में एक दूसरे से सिस्टम के थ्रू जुड़े हुए हैं और इसको हम नेटवर्क बोलते हैं। अब इसमें और देखते हैं नेटवर्क में हमारा क्या है, अरे सॉरी internet में और क्या है। तो internet मैंने बता ही दिया आपको, दो वर्ड से बना हुआ है इंटरनेशनल नेटवर्किंग, इसका संक्षिप्त रूप होता है internet, इसको हम नेट भी बोलते हैं। Internet जो हमारा यूज़ होता है इसमें सबसे पहले यूज़ होता है टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल। ये टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल आने वाले टॉपिक है जो नेक्स्ट Lecture में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। बस अभी आप इतना समझिए कि internet में जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल यूज़ होता है। टीसीपी का फुल फॉर्म होता है हमारा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, इसे नोट कर लीजिए, इसका फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। और आईपी का होता है internet प्रोटोकॉल। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि internet में कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होता है, तो internet में हमारा टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल यूज़ होता है। यह टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल क्या करता है कि पैकेट स्विचिंग का यूज़ करता है। पैकेट स्विचिंग मैंने आपको बताया था प्रीवियस Lecture में, आप अगर आपने वो नहीं देखा तो जाके ज़रूर देखें। फिर भी मैं एक बार पैकेट स्विचिंग बता देता हूँ आपको क्या होता है पैकेट स्विचिंग। जैसे कि मान लीजिए दो डिवाइसेस हैं, दो डिवाइसेस हैं और ये सारे रूट हैं इनके डेटा सेंड करने का। तो पैकेट स्विचिंग में मान लीजिए कि ए को बी को डेटा सेंड करना है, तो ए क्या करेगा कि जो भी हमारा डेटा है, मान लीजिए हमारा डेटा जो भी हमारा इनपुट है जीरो वन के फॉर्म में होता है, मान लीजिए जीरो वन जीरो वन है, तो ए जो क्या करेगा कि इस डेटा को पैकेट्स के फॉर्म में डिवाइड कर देगा। और इसमें क्या होता है कि छोटे छोटे पैकेट के फॉर्म में डिवाइड कर देगा और ये क्या होगा कि एक पैकेट यहाँ से चला जाएगा, एक पैकेट यहाँ से। ज़रूरी नहीं है कि इसी डेडिकेटेड लाइन से ही जाए, यानी ये डेडिकेटेड लाइन नहीं होता है पैकेट स्विचिंग में, कनेक्शन ओरिएंटेड नहीं होता है, कनेक्शन लेस होता है। जबकि मैंने आपको बताया था सर्किट स्विचिंग में, सर्किट स्विचिंग में क्या होता था कि एक डेडिकेटेड पाथ होता है, यानी सर्किट स्विचिंग में अगर मान लीजिए ये डेडिकेटेड पाथ है तो इसी के थ्रू ही डेटा जाएगा। जबकि पैकेट स्विचिंग में ऐसा बिल्कुल नहीं है। पैकेट स्विचिंग में पैकेट्स के फॉर्म में डेटा होते हैं, किसी भी रूट से, जो रूट उनको खाली दिखेगा उस रूट से ये डेटा को सेंड कर देगा, इससे भी सेंड करेगा, इससे भी सेंड करेगा, इससे भी सेंड करेगा और यहाँ पे आके ये रिक्रिएट हो जाएगा और उसको डेटा रिसीव हो जाएगा। तो ये हमारा पैकेट स्विचिंग होता है। तो internet में हम बेसिकली पैकेट स्विचिंग का ही यूज़ करते हैं।
तो internet में कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होता है? टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल यूज़ होता है और इसमें पैकेट स्विचिंग के थ्रू ही डेटा का एक्सचेंज होता है। internet हमने बता दिया नेटवर्क का नेटवर्क होता है, नेटवर्क ऑफ नेटवर्क होता है जो जिसमें प्राइवेट पब्लिक सारे ही नेटवर्क कनेक्टेड होते हैं। तो ये हमारा हो गया internet हो गया। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है internet को मैं हमने डिस्कस कर लिया। internet क्या होता है कि नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क को ही internet बोलते हैं, जिसमें कंसिस्ट होता है millions of private and public network. तो ये हमारा internet हो गया। सबसे पहले internet को 1950 में विंटसर्फ ने डिस्कवर किया था। अब नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हमारा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा uses and working of net internet. तो internet क्या होता है? Internet has been the most of useful technology of the modern time which helps us not only in our daily life but also also our personal and professional life developments. यानी internet क्या है, बहुत ही यूजफुल टेक्नोलॉजी है जिसमें हमारे मॉडर्न लाइफ में काफ़ी हेल्पफुल है। केवल पर्सनल लाइफ में ही नहीं, प्रोफेशनल लाइफ में भी internet का यूज़ होता है हमारा। Internet help us in communication, information, business and social networking, shopping, entertainment के लिए भी यूज़ होता है, जॉब्स सर्चिंग या ई कॉमर्स में भी यूज़ होता है। तो यूजेस में हमने देख लिया कि ये क्या करता है, हेल्प हेल्प करता है हमारे कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन में, बिजनेस में, सोशल नेटवर्किंग में, शॉपिंग, इंटरटेनमेंट के लिए, जॉब सर्चिंग के लिए। इसमें internet क्या करता है, हमारा हेल्प करता है। तो इसका यूजेज हो गया। अब इसमें थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं कि internet वर्क कैसे करता है। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम इसका वर्किंग कैसे है internet का, सबसे पहले हम यहाँ पे समझते हैं। इसको समझने के लिए हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला जो पार्ट होगा हमारा, पहला होगा सर्वर, दूसरा जो पार्ट होगा सर्विस प्रोवाइडर, सर्विस प्रोवाइडर होगा, और थर्ड जो होगा हमारा जो ब्राउज़र, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं, जैसे कि क्रोम हो गया, internet एक्सप्लोरर हो गया, ये सारा जो भी ब्राउज़र हम यूज़ करते हैं। तो इसको तीन टर्म में समझते हैं। तो पहला होता है सर्वर होता है कि, और उसके बाद होता है सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर में बेसिकली आप समझ सकते हैं जैसे आप जियो का सिम यूज़ कर रहे कर रहे हैं या एयरटेल का यूज़ करते हैं, ये सारे ही क्या होते हैं, सर्विस प्रोवाइडर होते हैं। तो ये सारे ही क्या करते हैं, यूज़ में आते हैं वर्किंग ऑफ internet में। सबसे पहले क्या होता है, तो सबसे पहले ये होता है कि जैसे ही जो भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो हमारे सर्वर पे ही उपस्थित होती है। ये सर्वर पे उपस्थित हो, जैसे ही हम अपने पीसी या लैपटॉप या मोबाइल में हम ब्राउज़र के माध्यम से कोई भी वीडियो या टेक्स्ट को सर्च करते हैं तो ब्राउज़र क्या करता है कि जो भी हम सर्च करते हैं, जो भी टेक्स्ट करते हैं, वो internet सर्विस प्रोवाइडर के पास भेजता है। यानी कि क्या होता है, जो भी इंफॉर्मेशन होता है सर्वर पे होता है और इस पे हम जो भी, जैसे मोबाइल हो गया, पीसी हो गया, लैपटॉप हो गया, उसके माध्यम से ब्राउज़र में है जो भी हम टेक्स्ट सर्च करते हैं वो क्या करता है कि वो सर, सर्विस प्रोवाइडर को भेजता है। और सर्विस प्रोवाइडर में मैंने बता दिया, सर्विस प्रोवाइडर में जैसे जियो हो गया, एयरटेल हो गया, ये सारे हमारे सर्विस प्रोवाइडर होते हैं। तो क्या होता है कि वहाँ से सर्विस प्रोवाइडर सर्वर पर रिक्वेस्ट भेजता है, सर्वर स्वयं क्या करता है, खोजता है और परिणाम को दोबारा सर्विस प्रोवाइडर को भेज देता है। यानी क्या करता है, सर्विस प्रोवाइडर सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है और वहाँ से इंफॉर्मेशन लेता है और फिर सर्विस प्रोवाइडर उसे ब्राउज़र पर अपना रिजल्ट को शो करता है। तो सबसे पहले हमने क्या देखा कि जो भी मोबाइल हो गया उसमें कोई भी टेक्स्ट को हम सर्च करते हैं तो internet सर्विस प्रोवाइडर के पास भेजा जाता है। वहाँ से सर्विस प्रोवाइडर जैसे कि जियो हो गया, एयरटेल हो गया, वो सर्वर पर रिक्वेस्ट भेजता है और सर्वर स्वयं उसको खोजता है और परिणाम को दोबारा सर्विस प्रोवाइडर को भेजता है। तो क्या करेगा कि सर्विस प्रोवाइडर इसको रिक्वेस्ट भेजेगा और जो भी रिजल्ट होगा उस उसको सर्विस प्रोवाइडर को भेज देगा और सर्विस प्रोवाइडर क्या करेगा कि उसका रिजल्ट हमें दिखाएगा और वो हमारे ब्राउज़र पे डिस्प्ले हो जाएगा। और ये इतना काफ़ी फास्ट होता है कि हमको पता ही नहीं चलता कि इतने कम टाइम में सारा ये प्रोसेस हो जाता है। ये प्रक्रिया काफ़ी जल्दी जल्दी होता है और हमें पता भी नहीं चलता कि और ये सारे काम हो जाते हैं। internet को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए हम internet सर्विस प्रोवाइडर से internet कनेक्शन लेना पड़ता है। अगर आप सर्विस प्रोवाइडर से internet का कनेक्शन नहीं लेंगे तो internet पे वर्क नहीं कर पाएगा। उसके बाद ही हम internet को कंप्यूटर से जोड़ सकते हैं, क्योंकि हम internet से जुड़ने के लिए सर्विस प्रोवाइडर से रिक्वेस्ट करते हैं या जो भी हम पे करते हैं तो हमको internet प्रोवाइड करता है सर्विस प्रोवाइडर। तो ये वर्किंग कैसे करता है कि सर्वर को सर्विस प्रोवाइडर रिक्वेस्ट भेजता है, जो भी हम सर्च करते हैं और सर्वर पे जो भी इंफॉर्मेशन होता है वो दोबारा सर्विस प्रोवाइडर को भेजता है और सर्विस प्रोवाइडर हमारे ब्राउज़र को रिजल्ट भेजता है। उसके बाद ही हमारा सारा जो भी इंफॉर्मेशन होता है डिस्प्ले हो जाता है हमारे ब्राउज़र पे। तो ये हो गया हमारा वर्किंग कि कैसे वर्क करता है internet.
internet में जो भी, जैसे कि जो भी डेटा हमारा मूव करता है, ये हमारे टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल के अंडर ही वर्क करता है। यानी कि जो data move around the internet control by protocol under TCP IP. TCP IP protocol के ही अंदर ये वर्क करता है और जो भी डेटा मूव करता है वो पैकेट्स के फॉर्म में मूव करता है और सारे ही ये टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा प्रोटोकॉल वर्क करता है internet, तो टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल से वर्क करता है और इसमें डेटा जो मूव करता है पैकेट्स के फॉर्म में मूव करता है। तो ये ज़रूर याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हमारा। जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा हिस्ट्री ऑफ internet. Internet का इतिहास क्या है? तो हिस्ट्री ऑफ internet में जो सबसे पहला जो हिस्ट्री में हम पढ़ेंगे 1969 में University of California at Los Angeles. तो लॉस एंजलिस में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में सबसे पहला जो internet का यूज़ किया, बिगनिंग हुआ था, वो आर्पानेट के थ्रू हो गया था। आर्पानेट क्या है? Advanced research project agency network. ये आर्पानेट का फुल फॉर्म याद रखिएगा। आर्पानेट का फुल फॉर्म है हमारा advanced research project agency network. तो ये आर्पानेट का फुल फॉर्म होता है, इसका एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है आर्पानेट का फुल फॉर्म। तो सबसे पहले internet आर्पानेट के थ्रू ही इस्तेमाल किया गया था, ये अमेरिका की डिफेंस के थ्रू किया गया था। इसके बाद internet की जो लोकप्रियता है धीरे धीरे बढ़ती गई। सबसे पहले विंटसर्फ ने एक बुक थी, उसके दो लेटर्स को उन्होंने सबसे पहले internet के थ्रू सेंड किया था 1970 में। और 1972 में रे टॉमलिंसन जो थे उन्होंने सबसे पहला ईमेल सेंड किया था। तो ये भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ईमेल के फादर कौन है, जन्मदाता कौन है ईमेल के, तो रे टॉमलिंसन, इसे याद रखिएगा, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा पूछे जाते हैं। तो 1972 में पहला ईमेल भेजा था रे टॉमलिंसन ने। उसके बाद ब्रिटिश डाकघर में इसकी पहली बार internet का इस्तेमाल किया गया 1979 में। जो ब्रिटिश जो डॉग डाक था उसमें हम लोग उसमें internet का यूज़ किया गया था 1979 में। उसके बाद ये सारा डेवलप होता गया। उसके बाद नेशनल साइंस फाउंडेशन ने कुछ हाई स्पीड कंप्यूटरों को एक साथ कनेक्ट करके 1980s में एक नेटवर्क बनाया, एनएसएफ नेट। एनएसएफ नेट तैयार किया 1980 में नेशनल साइंस फाउंडेशन ने। उसके बाद internet की स्पीड काफ़ी तेज़ हो गई। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट भी आया, अपना ऑपरेटिंग सिस्टम आईबीएम की कंप्यूटर में लगाने का जो डील हुआ, ये सारा ही हमारे हिस्ट्री में ही आते हैं। उसके बाद 1984 में थाउजेंड से भी ज़्यादा कंप्यूटर एक साथ कनेक्ट किए गए। उसके बाद 1989 में internet पूरी तरह पब्लिक के लिए यूज़ होने लगा। इससे पहले क्या होता था, 1989 के पहले डिफेंस वगैरह के लिए ही यूज़ होता था, कुछ पर्सनल लोगों के लिए ही यूज़ में लाया गया था internet. जबकि 1989 में आम जनता के लिए यानी पब्लिक के लिए इस्तेमाल होने के लिए यूज़ होने लगा। उसके बाद 1919 में जब वर्ल्ड वाइड वेब की डिस्कवर किया गया तो ये internet काफ़ी तेज़ी से डेवलप होने लगा। वर्ल्ड वाइड वेब का कब डिस्कवर किया गया था? 1919 में। तो उसके बाद internet काफ़ी तेज़ तेज़ी से डेवलप होने लगा। उसके बाद 1999, 1991 में, सॉरी 1991 में नेशनल रिसर्च एंड एजुकेशन ने एक नेटवर्क को डेवलप किया, एन आर ई एन। तो ये हमारा हो गया हिस्ट्री ऑफ internet. तो फ्रेंड्स, ये Lecture आपको कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। तो आज के लिए इतना ही था। कल जो हम डिस्कस करने वाले हैं internet कनेक्शन को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम डायल अप कनेक्शन पढ़ेंगे, जो सबसे पुराना कनेक्शन था internet का डायल अप कनेक्शन। उसके बाद ब्रॉडबैंड कनेक्शन पढ़ेंगे, जिसमें डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन D L, D S L होता है, केबल मॉडम फाइबर को डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे वायरलेस कनेक्शन, जिसमें हम वाईफाई यानी वायरलेस फिडेलिटी को डिस्कस करेंगे, वाईमैक्स को डिस्कस करेंगे। ये सारा नेक्स्ट Lecture में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में। धन्यवाद।